बिग बॉस के उनिस्वे दिन भी धर का माहौल तनाओं से भरा रहा जहां क्याप्टेंसी टास्क में लोग एक दूसरे से लड़ते जगड़ते दिखे तो वही काल कोठरी की सेजा के लिए लोगों के बीच बहस छड़ गी हाँ इस सभी के बीच जो चीज प्यार और रोमांस से भरी हुई थी वो थी अनूप जलोटा और जसलीन की ब्यूटिफुल देट आई आपको बताते हैं कैसा रहा बिग बॉस के घर का उन्निस्वे दिन के शुरुआत हुई कैप्टेंसी टास्क से नेहा जो रिंग टास्क की संचालक थी उन्होंने सोमी को टास्क से डिस्कौलिफाई कर दिया खान सिस्टर्स के साथ देपिका ने भी नेहा की कैप्टेंसी पर सवाल उठाए और कहा कि वो उनकी दोस्त भले हैं मगर इस बात पर उनका सपोर्ट बिलकुल नहीं करेंगी इसे बीच कैप्टेंसी के टास्क से शिवा शेष हाँख खड़े कर लेते हैं पकड़ी हुई रिंग को वो छोड़ देते हैं जिसके बाद नेहा रोमिल और सुर्भी को घर का नया कैप्टें बताती हैं इन सभी लड़ाई जगडों के बीच बिग बॉस अनूप जलोटा और जस्कीन के लिए एक रोमांटिक डेट अरेंज करते हैं इस डेट पर जस्कीन अनूप के साथ कुछ कॉलिटी टाइम बिताती हैं अनूप ना सिर्फ जस्कीन के साथ पार्टनर डांस करते दिखाई देते हैं बल्कि उनके लिए चौद भी का चांद गाना भी गाते हैं साथ ही साथ अपने घुटनों पर बैट कर आई लव यू कहते हुए भी नजर आते हैं अभी कुछ दिन पहले ही हमने देखा था कि किस तरह अनूप जलोटा अपनी जोडी जस्लीन के साथ तोरना चाते हैं क्योंकि जस्लीन टास्क में अनूप की जगा कपड़ों और मेकप को ज़्यादा तवज्दो देते हैं मगर बिग बॉस में इस रोमांटिक डेट के बाद जस्लीन और अनूप फिर से एक दूसरे के खरीब आते दिखते हैं अगर आपको लगता है कि बस इस डेट और प्यार रोमांस के बाद घर पर जगड़े नहीं हुए होंगे तो आप गलत हैं जिहाँ टास्क के बाद काल कोटری की सजा को लेकर एक बाद फिर घरवालों के बीच बहुस छड़ जाती है घरवालों के डिसीजन के बाद करणवीर नेहा और श्री संथ को काल कोट्री की सजा दी जाती है सिर्फ यही नहीं बिग बॉस अगले हफते के लिए इन तीनों को ही नॉमिनेज भी कर देते हैं ओवरॉल बिग बॉस के 19 से दिन जहां घर में लड़ाई जगड़े हुए वही रोम्यांस का तड़का भी लगा